अगर आप हॉरर फिल्मों का रिकॉर्ड देखने जाएंगे तो आपको बैरी कंगना का ही नाम नजर आएगा और वो मूवी भी एक बहुत बेहतरीन मूवी थी और उस समय की सबसे सुपरहिट हॉरर भोजपुरी फिल्मों में से एक थी। लेकिन अब उससे ही मिलती जुलती एक फिल्म आप सभी के सामने जिसका ट्रेलर रिलीज हुआ है, आज हम उसकी बात करेंगे। बात करेंगे BAIRY SURATIYA की, जिसे डायरेक्ट किया है सुनील कुमार ने और प्रोड्यूस किया है अजीत कुमार ने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस फिल्म के ट्रेलर के बारे में बात करते हैं। तो ट्रेलर आपको कहीं से भी एक्साइटिंग नज़र नहीं आएगा। जी हाँ, ये ट्रेलर आपको कहीं से भी एक्साइटिंग, भयानक या यूं कह ले कि जिसे देख के आपको सिरहन या डर उत्पन्न हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होगा। डायरेक्टर सुनील कुमार ने अपने इस ट्रेलर में ही बता दिया है कि उन्होंने कैसी फिल्म बनाई है। ट्रेलर ही इस तरह का है कि ऐसे पता चल रहा है कि फिल्म डायरेक्शन में उनकी इस कहानी पर कोई भी पकड़ नहीं है और ना ही एक भी कसा हुआ डायरेक्शन है। खैर, अगर आप बात करेंगे फिल्म के लोकेशन की तो वो भी आपको भोजपुरी के बी ग्रेड फिल्मों से ही मिलता जुलता लोकेशन मिलेगा। इन सब से हटकर अगर आपका ध्यान इस फिल्म की कहानी पर जाएगा तो आप सिर पर हाथ रख लेंगे, क्योंकि कहानी बहुत ही दिलचस्प है। इसे दिलचस्प बनाया जा सकता था, लेकिन इस कहानी के साथ हिंदी फिल्मों वाला अत्याचार, अन्याय सब कुछ हुआ है। जी हाँ, इस कहानी को बहुत ही बेहतरीन ढंग से पिरोया जा सकता था, लेकिन आपको ऐसा लगेगा आप अपना कोई क्राइम पेट्रोल का एपिसोड देख रहे हैं। अरे भाई, क्राइम पेट्रोल के एपिसोड भी इससे कहीं ज़्यादा सस्पेंस वाले होते हैं और क्यूरियोसिटी जगा कर जाते हैं कि आगे क्या होने वाला है। आप बमुश्किल आठ से दस सेकंड में ही बता देंगे। अब बात कर लेते हैं डायलॉग की, और यहाँ डायलॉग ऐसे हैं जो कब आए और कब गए आपको पता ही नहीं चलेगा। हॉरर फिल्में अपने म्यूजिक के लिए जानी जाती हैं। इनके गाने बहुत ही बेहतरीन होते हैं, लेकिन यहाँ आप इससे भी हाथ धो बैठते हैं। बची कुची कसर इस फिल्म के एक्टर पूरी कर देते हैं। हाँ, फिल्म के जो हीरो है कुलदीप कुमार, ये बहुत ही अच्छी और मंजी हुई एक्टिंग करते आपको दिख सकते हैं। और फिल्म की हीरोइन खुशबू सावर, जिसे आपने कई क्राइम शोज में देखे होंगे, जैसे कि क्राइम पेट्रोल, सावधान इंडिया। लेकिन और अगर किसी भी एक्टर की बात करें तो वो आप पर कोई छाप छोड़कर नहीं जाता। से हम कहानी पर आएंगे। अगर आप कहानी की बात करें तो यहाँ पर दो शक्लों वाले इंसान की कहानी है, एक अच्छा एक बुरा। इस तरह की कहानी अभी आपने भोजपुरी इंडस्ट्री में नहीं देखी होगी। लेकिन हम फिर से वही दोहराएंगे कि इस कहानी के साथ वो हिंदी फिल्मों वाला अत्याचार और अन्याय जमकर हुआ है। इस कहानी को बहुत बेहतरीन बनाया जा सकता था और इस कहानी में ऐसे सस्पेंस और ऐसे थ्रिल पैदा कर दिए जा सकते थे कि इसे लोग भोजपुरी की one of the best horror film का खिताब दे सकते थे। लेकिन यहाँ पर डायरेक्टर साहब से भारी चूक हो चुकी है और रही सही कसर हमने शुरू में ही कहा कि फिल्म के एक्टरों ने पूरी कर दी है। इस फिल्म का ट्रेलर यानी कि बैरी सुरतिया का ट्रेलर वर्ल्ड रिकॉर्ड भोजपुरी पर रिलीज है। आप चाहे तो वहां से जाकर इस फिल्म के ट्रेलर को देख सकते हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।